नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और आज हम देखेंगे electoral verification program, मतदाता सत्यापन कार्यक्रम जो चल रहा है देश में बहुत सारे स्थानों पर। पूरे देश में यह कार्यक्रम चल रहा है और जिसका उद्देश्य है मतदाता सूची को पूरी तरह से करेक्ट करना और सारी जानकारियों को वेरीफाई करना। और इसमें ज़रूरत है आप सबकी भागीदारी की, आप सबके सहयोग की, चूँकि भारत एक लोकतंत्र है और यहाँ पर मतदाता सूची का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो इसी को देखते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ये प्रोग्राम चलाया हुआ है जिसे गो वेरीफाई नाम दिया गया है और इसके अंतर्गत evp से कहा जाता है मतदाता सत्यापन कार्यक्रम, जिसमें स्वयं जो मतदाता होते हैं अपनी जानकारियों का सत्यापन कर रहे हैं और बहुत तेज़ी से ये काम चल रहा है। चूँकि ये कार्य जो करना है एक सितंबर से पंद्रह अक्टूबर तक इसका समय निर्धारित किया गया है, तो निश्चित तौर पे एक लंबा समय मिला है, तो ज़रूर इसमें अपनी भागीदारी आप सुनिश्चित कराइए। मतदाता जो होते हैं लोकतंत्र के बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी होते हैं और उनकी जानकारियाँ जो होती हैं वो भी बहुत हद तक आवश्यक होती हैं कि कौन सा मतदाता, कौन सा व्यक्ति जो है देश का वो किस नंबर पे रजिस्टर्ड है मतदाता सूची में और किस प्रकार से वो अपने वोट का प्रयोग करेंगे। यदि उनकी जानकारियां पूरी तरीके से सही हुई, उनका जो मतदान केंद्र है और अन्य जानकारियां जो है, कभी-कभी ये देखने में आता है कि जो मतदाता होते हैं उनका नाम सूची में तो होता है लेकिन कई बार वो वोट डालने से वंचित रह जाते हैं और इसका कारण होता है जानकारियां जो कि अपडेटेड नहीं होती हैं। तो इसे ही देखते हुए इलेक्शन कमीशन ने इस बार ये बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम प्रारंभ किया है, जिससे सभी मतदाता जो है उनकी जानकारियां पूर्ण करेक्ट हो जाएंगी और उसके बाद फिर किसी को भी वोट देने में कोई परेशानी नहीं होगी। तो चलिए आज देखते हैं इसमें क्या है। इसका जो उद्देश्य रखा गया है हंड्रेड परसेंट वेरिफिकेशन, अर्थात सौ प्रतिशत वेरिफिकेशन करना जितने भी मतदाता हैं। और मैं आपको आज ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आप स्वयं अपनी जानकारियों का सत्यापन कर सकते हैं, क्योंकि जो आपकी जानकारियां होती है वो आप स्वयं समझ सकते हैं, आप स्वयं जान सकते हैं और स्वयं ही सुधार सकते हैं। क्योंकि जो व्यक्ति होता है, जो मतदाता होता है, उसके पास अपनी जानकारियां होती है, उनके पास डॉक्यूमेंट्स होते हैं और इस तरीके में डॉक्यूमेंट्स के द्वारा जानकारियों को अपडेट किया जाएगा। और इसके बहुत सारे रास्ते हैं। सबसे पहला रास्ता तो है कि वेबसाइट के माध्यम से ये किया जा सकता है, H T T P S colon double slash N V S P dot I N, इसकी सहायता से अपनी जानकारियों को सुधारा जा सकता है। इसके अलावा voter helpline एप्लीकेशन है जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। मैं इसका लिंक आपको अपने डिस्क्रिप्शन पे ज़रूर दूंगा, जिससे आप सीधे सीधे उसे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो voter helpline app जो है मोबाइल एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन है जो आपके मोबाइल पे इंस्टॉल हो जाएगा और इससे आप बहुत तेज़ी से एक या दो मिनट के अंदर अपनी जानकारियों को सुधार सकते हैं और यदि जानकारियाँ ठीक है तो वेरीफाई कर सकते हैं। तो वेरीफाई करना बहुत आवश्यक है। इसके साथ साथ जिला एवं अनुभागीय कार्यालय पर सहायता केंद्र बने हुए हैं जहां आप जाकर अपनी जानकारियों को सुधरवा सकते हैं। वहां पे कंप्यूटर सिस्टम इत्यादि लगे हुए हैं। साथ ही कॉलेजेस में ये प्रयास किया जा रहा है कि वहां पर भी सेंटर जो बनाए जाएंगे जो college के ही होंगे और वहां पे जो college के छात्र हैं जो कि मतदाता हैं, लोकतंत्र के बहुत महत्वपूर्ण कड़ी, उनका भी सत्यापन किया जा सके। इसके साथ साथ सी एस सी जो कॉमन सर्विस सेंटर होता है, चॉइस केंद्र जिसे कहा जाता है, वहाँ पर भी जानकारियों को सुधारा जा सकता है। क्योंकि लोगों के पास स्कैनर इत्यादि की कई बार परेशानी हो जाती है, तो इन माध्यमों पे जाके आप कर सकते हैं। साथ ही साथ मोबाइल एप्लीकेशन जो बना हुआ है voter helpline app जो है टू पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फोर, उस पर आप आसानी से अपनी जानकारियों का सत्यापन कर सकते हैं। तो चलिए देखिए व्यवस्था क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि किस प्रकार से आप वेबसाइट के माध्यम से अपनी जानकारियों को सत्यापित कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको इस लिंक को टाइप करना होगा अपने किसी भी ब्राउज़र पे, H T T P S colon double slash N V S P dot I N इसे टाइप करेंगे और जैसे ही आप इस लिंक को टाइप करेंगे और एंटर का बटन दबाएंगे तो आपके सामने इस प्रकार का स्क्रीन आ जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। Electoral verification program, search in electoral roll, forms, track application, download electoral roll P D F, know your, ये सभी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। इसमें आपको अभी जो करना है, पहले तो आपको लॉगिन या रजिस्टर करना होगा। आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, मोबाइल फ़ोन होना चाहिए जिस पर ओ टी पी आएगा। तो सबसे पहले शुरुआत में आपको लॉगिन करना है। लॉगिन पे जैसे ही आप जाएंगे तो इस प्रकार का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे पूछेगा यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड। यदि आपने पहले लॉगिन कर लिया है तो इस पे आप यूज़र पासवर्ड डाल सकते हैं। यदि आपने फर्स्ट टाइम इस पेज को ओपन किया है तो इस प्रकार से आप अपना यहाँ पे आप नीचे देखेंगे don't have account, register as a new user, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, यहाँ आप देख सकते हैं। यहाँ पे मोबाइल नंबर आप डालेंगे और कैप्चा कोड डालेंगे और उसका सेंड ओ टी पी पे क्लिक करेंगे तो आपको एक ओ टी पी आपके मोबाइल पे आएगा और उस ओ टी पी को प्रविष्ट करना है इस बॉक्स में। यहाँ पे जैसे आप ओ टी पी को डालेंगे और वेरीफाई करेंगे, उसके बाद आपकी जानकारियाँ पूछी जाएंगी, इपिक नंबर क्या है, आपका ईमेल I D क्या है और पासवर्ड आपको क्या बनाना है। उसके बाद आप रजिस्टर कर लेंगे और उसके बाद फिर से आपको जाना है पहले स्क्रीन पर। यहाँ से जब आए थे आप लॉगिन रजिस्टर, तो ये फर्स्ट जो स्क्रीन आपको दिखा था यूज़र नेम पासवर्ड का, वहाँ जाएंगे, यूज़र नेम पासवर्ड एंटर्ड करेंगे और कैप्चा कोड डालकर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको इस प्रकार का पेज अब दिखाई देने लगेगा, जहाँ पे fresh inclusion enrolment, migration to another place, correction in personal detail, deletion in electoral roll.
ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें आपको अभी जो करना है वेरीफाई यहाँ से आप कर सकते हैं। electoral verification program में आप सीधे जा सकते हैं और उसके जाने के बाद आपको जो पेज है वो इस प्रकार से दिखाई देगा, आपकी फैमिली लिस्टिंग दिखाई देगी। यहाँ आप देख सकते हैं फैमिली लिस्टिंग यदि है तो वो दिखाई देगी। ये आप देख सकते हैं जैसे ही आप वेरिफिकेशन प्रोग्राम सेल्फ को आप वेरीफाई करने जाएंगे तो इस प्रकार का पेज आएगा। यहाँ पे आपको अपनी पूरी जानकारियाँ देखनी है। जो फैमिली टैगिंग है व्यू डिटेल्स करेंगे आप, यहाँ पे जो फैमिली वेरिफिकेशन है वहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको अपनी जानकारियों को दिखाई देगा। यहाँ पे जिसमें आप देख सकते हैं आपका नाम क्या है, रिलेटिव का नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, एज क्या है। यदि आपको लगता है कि आपकी सारी जानकारियाँ ठीक है, वेरीफाई पे आप गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं जो पेज है वेरिफिकेशन पे जाने पर, तो अगर आपको लगता है यहाँ पे आप वेरीफाई सेल्फ डिटेल्स में जाएंगे और जाने के बाद आपको आपकी जानकारियाँ पूरी दिखाई दे रही हैं, सभी चीज़ें ठीक है, तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे is information displayed above is correct, इस पे आप क्लिक करेंगे और फिर इसे सबमिट कर देंगे। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने इन्फॉर्मेशन आएगा कि आपकी जानकारी वेरीफाइड हो गई है। और यदि आपको लगता है कि आपकी जानकारियाँ कहीं पे कुछ गलती है तो आप information display above need correction इस पर क्लिक करेंगे और फिर सबमिट करेंगे तो अगले पेज पर वो आपको ले जाएगा, जहां पर वो ये पूछेगा कि कौन कौन सी जानकारियां जो है वो आपकी गलत है। तो आपको अपनी जो जानकारियां गलत है उन्हें चुनना है। यहाँ आप चुन सकते हैं नाम, फोटो, पहचान पत्र संख्या, जो भी चीज़ें गलत है उसे आप सेलेक्ट करेंगे और फिर जिस चीज़ को आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे आपने नाम के लिए सेलेक्ट किया तो नाम और उपनाम का बॉक्स ओपन हो जाएगा, यहाँ आप टाइप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ मकान गृह संख्या इत्यादि का बॉक्स जो है वो लॉक रहेगा, नहीं खुलेगा। तो उसमें यदि आपने पता पे क्लिक किया तो वो बॉक्स खुलेगा। इस प्रकार जो जो जानकारियाँ आपको अपडेट करनी है उन जानकारियों से संबंधित बॉक्सेस ओपन हो जाएंगे और फिर आप जानकारियों को अपडेट कर सकते हैं। इसमें आपको ध्यान रखना होगा कि जो भी जानकारी आपको अपडेट करना है, जैसे मान लीजिए आपको नाम अपडेट करना है, नाम में कोई गलती है, तो जैसे ही आप नाम के बॉक्स में क्लिक करेंगे, अपना जानकारी एंटर्ड करेंगे, उसके बाद आपको उस चीज़ से संबंधित डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। यदि आपने आपका नाम बदला हुआ है तो उससे संबंधित डॉक्यूमेंट होना चाहिए जिसे आपको अटैच करना होगा, स्कैन करके इसमें डालना होगा। जो आपका सिस्टम है आपको अपने कंप्यूटर पे जो डॉक्यूमेंट है उसकी कॉपी रखनी होगी जे पी जी फॉर्मेट में और उसे आपको अपलोड करना होगा। जैसे मान लीजिए मैंने फ़ोटो बदलने के लिए यहाँ पर किया ऑप्शन चुना हुआ है फ़ोटो का, तो यहाँ पे ब्राउज ओपन हो जाएगा जहाँ से मैं अपना नया फ़ोटो डाल सकता हूँ। और उसी प्रकार आयु का प्रमाण पत्र है, पता का प्रमाण पत्र है और उसमें दस्तावेज का टाइप मुझे लिखना होगा कि कौन सा दस्तावेज, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है। दस्तावेजों की सूची मैं आपको बताता हूँ कि क्या है। जो पैन कार्ड है, स्मार्ट कार्ड है और पते के लिए आपको टेलीफोन, बिजली बिल, गैस कनेक्शन का बिल जो है वो आप लगा सकते हैं, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे डॉक्यूमेंट इसमें वैलिड हैं। यदि आपसे संबंधित कोई भी जानकारी, मान लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ गलत है तो आप उसमें पेन लगा सकते हैं, क्लास टेंथ का मार्कशीट लगा सकते हैं, जन्म प्रमाण पत्र लगा सकते हैं। इस प्रकार से जहां पर आपकी उस जानकारी से संबंधित दस्तावेज हैं उसे आप इसमें लगा देंगे और उसके बाद उसे सबमिट कर देंगे। फिर ये form एट जनरेट हो जाएगा और उसके बाद ये इलेक्ट्रॉनिकली, अर्थात आपको जाने की आवश्यकता नहीं है, इलेक्ट्रॉनिकली ये डॉक्यूमेंट पहुंच जाएगा निर्वाचन कार्यालय के ऑफिस में और वहां पे आपकी जानकारियों को अपडेट कर दिया जाएगा और उसके बाद फिर आपकी सही जानकारी इसमें प्रविष्ट हो जाएगी। इसके बाद जो वेबसाइट है उसमें पोलिंग स्टेशन का फीडबैक पूछा जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि क्वेश्चंस दिए गए हैं, does the approach of polling station good condition, ये आपको यस नो करना है। जो भी जानकारी आपको लगती है कि आपका जो मतदान केंद्र है किस प्रकार से है तो उसके बारे में कुछ ऑप्शन पूछ पूछे जाएंगे। यदि आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं और चाहें तो पोलिंग स्टेशन की जानकारियों के संबंध में सजेशन दे सकते हैं। इसके अलावा आपको आपके परिवार के लोगों की जो जानकारी है वो भी आपको इसमें अपडेट कर सकते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो एक मोबाइल नंबर है वो एक लॉगिन के साथ होगा और वो एक परिवार के पूरे लोगों का वेरीफाई किया जा सकता है उसके द्वारा। इपिक नंबर आपके पास होना चाहिए आपके परिवार के सदस्यों का। तो एक बार आपने लॉगिन कर लिया और उसी लॉगिन के बाद फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ सर्विसेज का ऑप्शन बना हुआ है जिसपे आप देखेंगे electoral verification program, track status और फैमिली टैगिंग। तो इसमें आपको फैमिली टैगिंग में जाना है यदि आपको परिवार के अन्य सदस्यों का वेरिफिकेशन करना है। जैसे आप फैमिली टैगिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे फैमिली लिस्टिंग दिखाई देगा, फैमिली verification दिखाई देगा। तो पहले आप फैमिली लिस्टिंग करेंगे जिसमें आप इपिक नंबर प्रविष्ट कर अपने परिवार के सदस्यों को जोड़ सकते हैं और उसके बाद फिर परिवार के सदस्यों को इसमें वेरीफाई कर सकते हैं वन बाय वन, जैसा प्रोसेस हमने अभी आपको बताया था। इसके अलावा यदि हो सकता है कि कुछ लोग जो हैं अनइनरोल्ड हैं, अर्थात उनका नाम मतदाता सूची में नहीं है, किन्हीं भी कारणों से उनका नाम छूट गया है, तो उनको भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आवेदन इलेक्ट्रॉनिकली इसमें भी जमा हो सकता है कि किस प्रकार से आप लोगों को इनरोल कर सकते हैं इलेक्टोरल रोल के लिए। इसमें आपको डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, एज डालना होगा और फिर उसके बाद यहाँ पे जानकारी आप पूछी जाएंगी कि जिन व्यक्तियों का नाम आपको इनरोल करना है जो कि जुड़े हुए नहीं हैं, जिनका उम्र अट्ठारह वर्ष से अधिक हो गया है, तो उनके लिए आप यहाँ पर प्रविष्ट करेंगे जानकारियों को, नाम डालेंगे, रिलेटिव का नाम डालेंगे और साथ ही साथ बाकी जानकारियाँ जो है डेट ऑफ बर्थ इत्यादि आप डालेंगे और फिर ऐड मेंबर इसमें कर सकते हैं। तो इसको करने के बाद आप अपना डैशबोर्ड भी देख सकते हैं कि आपने क्या क्या जानकारियों को कर लिया है, सेल्फ वेरिफिकेशन कर लिया है कि नहीं किया है, फैमिली ग्रुपिंग बना लिया है कि नहीं, फैमिली मेंबर का डिटेल डाल दिया है कि नहीं। ये सारी चीज़ें आपको डैशबोर्ड पर मिलेंगी जिससे आप देख सकते हैं कि आपका पूरा कार्य हो पाया है या नहीं। तो इसे अवश्य करेंगे और इसको करने के बाद आपको पूरी जानकारियाँ अपडेट हो जाएंगी, सभी में यस आ जाएगा।
और इसके बाद आप समझ सकते हैं कि पूरी जानकारियाँ करेक्ट हो जाएंगी और निश्चित तौर पे इस प्रयास से सारी मतदाता सूची की जानकारियाँ अपडेट हो जाएंगी। तो ये थी वेबसाइट की विधि। दूसरी विधि है मोबाइल की विधि, जिसमें मोबाइल के माध्यम से किस प्रकार से सत्यापन किया जाएगा वो आप देखेंगे कि जो मोबाइल एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, version two point zero point four voter helpline इस नाम से है और इसका उद्देश्य है कि अधिक से अधिक जानकारियों का सत्यापन करना। साथ ही साथ एक voter helpline नंबर है वन नाइन फाइव ज़ीरो, जिसको आप डायल कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की जानकारियाँ, कोई भी सहायता आपको चाहिए कभी भी, तो वन नाइन फाइव ज़ीरो आप डायल करेंगे तो आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ओर से ये टोल फ्री नंबर रखा गया है, जिस पे आप कॉल करके अपनी जानकारियाँ सुधरवा सकते हैं, जानकारियाँ ले सकते हैं। किसी भी समय यदि आपको निर्वाचन से संबंधित कोई जानकारी लेनी है, चुनाव से संबंधित जानकारी लेनी है, तो आप वन नाइन फाइव ज़ीरो पर डायल कर सकते हैं। और ये जो voter helpline app है इसको आपको इंस्टॉल करना होगा। डिस्क्रिप्शन पे मैंने इसका लिंक रखा हुआ है, जिसमें आप प्ले स्टोर से सीधे इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। आप चाहें तो voter helpline लिखेंगे प्ले स्टोर पे और वहाँ पे डायरेक्ट आपको इसका लिंक मिल जाएगा। बहुत छोटा सा एप्लीकेशन है, बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाता है। तो इसे इंस्टॉल करने के बाद इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, फॉर्म्स है, कंप्लेंट्स है, ई वी एम है, इलेक्ट्रल्स है, रिजल्ट है, कैंडिडेट है, तो सभी जानकारियाँ आप इसमें देख सकते हैं। और अभी जो ये फीचर जोड़ा गया है voter helpline में, ये जो वेरिफिकेशन है evp, इसको जोड़ा गया है। यहाँ पे आप कोई चिन्ह दिखाई देगा, जैसा आप देख सकते हैं नीचे में एक व्यक्ति का चिन्ह है जिसमें राइट लगा हुआ है, उसमें आप जाएंगे और फिर उसके बाद आपको बताया जाएगा कि यहाँ पे क्या क्या है। तो इसमें आपको सबसे पहले अपना कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ आप देख सकते हैं नीचे में कंटिन्यू बना है जिसमें क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर प्रविष्ट करना है। जैसे आप मोबाइल नंबर प्रविष्ट करके एंटर दबाएंगे तो ओ टी पी आपको आएगा आपके मोबाइल पे। ओ टी पी आप प्रविष्ट करेंगे तो इस प्रकार का फिर पेज आ जाएगा, जो कि वेरिफिकेशन के लिए आपको सबसे पहले आपका नाम सर्च करने का ऑप्शन देता है। तो आपके पास यदि वोटर आईडी कार्ड है तो आप उसे स्कैन कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्कैन की व्यवस्था दी गई है। जैसे स्कैन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके कैमरा जो है मोबाइल का, उससे आप स्कैन कर सकते हैं। जो बार कोड बना होता है उसके अलावा डिटेल्स यदि आपने एंटर्ड किया, नाम, फादर नेम, एज, इस प्रकार की जानकारियों को एंटर्ड किया और सर्च कर सकते हैं। उसके अलावा यदि आपके पास इपिक नंबर है तो बहुत आसानी से आपको सिर्फ इपिक नंबर प्रविष्ट करना है और सर्च पे सर्च पे क्लिक करेंगे और आपकी जानकारियाँ यहाँ आ जाएंगी इस प्रकार से। यदि आपको लग रहा है यहाँ पे बहुत सारे रिकॉर्ड आते हैं, कभी कभी तो हज़ार दो हज़ार रिकॉर्ड भी आ जाते हैं, तो आपको अपना रिकॉर्ड पहचानना होगा। यदि आपने पहचान लिया कि ये रिकॉर्ड आपका ही है, इसमें डाटा रहता है, तो मैंने इसको हाइड किया हुआ है सिक्योरिटी रीजन से, तो इसमें आपको अपनी जानकारी दिखेंगी, नाम, age, father name, assembly constituency, सारी चीज़ें दिखाई देंगी। यदि आपकी ये जानकारियाँ आपकी ही हैं तो आप it's me में क्लिक करेंगे और फिर आगे बढ़ जाएंगे। जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो ये ऑप्शन आएगा कि क्या आप इस नंबर को अपने इपिक नंबर के साथ जोड़ना चाहते हैं। आपको इस पर यस करना है तो फिर आगे प्रोसीड हो जाएंगे।
और यदि आपको लगता है कि ये इपिक नंबर जो है गलत है, गलती से आपने खोल लिया, तो आप इसमें बैक करके वापस चले जाएंगे। और फिर जैसे ही आपने यस किया, यहाँ पे देख सकते हैं आपने यस किया तो आपको अगला पेज आ जाएगा इस प्रकार से, जहाँ पर आपकी जानकारियाँ लिखी होंगी और वेरीफाई और मॉडिफाई का ऑप्शन दिया होगा। आपको अपनी जानकारियाँ इसमें चेक करनी है, आपका नाम जो है, सरनेम जो है, उसमें आपका पूरा नाम सही सही से लिखा गया है या नहीं लिखा गया। और यदि आपको लगता है कि कहीं कोई जानकारी गलत है तो आप मॉडिफाई में चले जाएंगे, और यदि आपको लगता है कि ये जानकारियाँ पूरी सही हैं तो आप वेरीफाई चले जाएंगे। वेरीफाई पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका जी I S location के लिए ऑप्शन आएगा, जहां पर आपका जी I S location पूछा जाएगा। यहां आप देख सकते हैं कि ये वेरीफाई पे गए हैं तो उसके बाद फिर एक पेज आ जाएगा जहां पर आपकी जानकारियों को वेरीफाई किया जाएगा। डॉक्यूमेंट एक आपको अपलोड करना होगा अपने पते संबंधित लोकेशन के लिए। डिटेल जो है अपलोड डॉक्यूमेंट करेंगे तो आप आपका पता, जो राशन कार्ड है, बिजली बिल है और किसी भी प्रकार का जो डॉक्यूमेंट है, यहाँ आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी हुई है, ड्राइविंग लाइसेंस है, साथ ही साथ जो इंडियन पासपोर्ट है, वाटर बिल है, टेलीफोन बिल है, जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उसको आपको अपलोड डॉक्यूमेंट पे जाना है और उसके बाद उसका फ़ोटो खींचना है। साथ ही साथ यदि आपने गैलरी पे रखा हुआ है, आपके मोबाइल पे पहले से फ़ोटो है तो आप उसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट का टाइप सेलेक्ट करेंगे और फिर कंफर्म कर देंगे और ये आप सत्यापन कंप्लीट हो जाएगा। और यदि आपको लगता है कि जानकारियाँ कुछ हद तक गलत थी तो आप करेक्शन फॉर्म में जा सकते हैं। आपने जब मॉडिफाई पे क्लिक किया तो आपको फिर पूछा जाएगा कि आप कौन सी जानकारियाँ सुधरवाना चाहते हैं, तो आप अपना नाम, फोटो, इपिक नंबर, एड्रेस, जो भी चीज़ें आपको सुधारना है उसे चेक कर लेंगे। यहाँ पे यहाँ पे बॉक्स बना है जिस पे चेक कर लेंगे और उसके बाद फिर उससे संबंधित जिस जिस बॉक्स को आप चेक करेंगे उससे संबंधित फील्ड्स यहाँ पे आ जाएंगे। और फिर चाहे यदि आपने नाम चुना हुआ है, डेट ऑफ बर्थ और फोटो तीनों चेंज करने का मान लीजिए चुना हुआ है तो इस प्रकार का ऑप्शन दिखेगा जिसमें आपको सही नाम भरना है, आपका रीजनल लैंग्वेज पे सरनेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ मैंने चुना हुआ था। और यदि मैंने फ़ोटो बदलने का ऑप्शन दिया हुआ है कि मेरा फ़ोटो गलत है या कि फ़ोटो पुराना हो गया, मुझे नया फ़ोटो डालना है, तो उनसे संबंधित डॉक्यूमेंट मेरे को इस पर लगाने होंगे। नाम यदि मैंने बदलना है तो नाम से संबंधित मेरे को डॉक्यूमेंट लगाना पड़ेगा और उसको स्कैन करके इस पर सबमिट कर देना होगा। और इसके बाद ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप देख सकते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लग सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं वो उस चीज़ से ही संबंधित हो। जैसे नाम बदलना है तो सही नाम लिखा हुआ डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा, डेट ऑफ बर्थ बदलना है तो सही डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा। और इसके बाद form eight आपका बन जाएगा और इलेक्ट्रॉनिकली ये सबमिट हो जाएगा और आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है।
ये आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ आप अपने फैमिली मेंबर्स को भी ऐड कर सकते हैं, ये इसमें ऑप्शन दिया गया है। ऊपर में आपका नाम दिखाई देगा, आपका ईपिक नंबर दिखाई देगा और यहाँ पे add family member, view my family tree, finalize my family tree. जैसे ही आप एड फैमिली मेंबर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा कि फैमिली मेंबर्स कौन है। साथ ही साथ यदि आपने नया कोई व्यक्ति जोड़ना है तो आप यहाँ पे नए व्यक्ति को भी जोड़ सकते हैं। New voter registration, prospective new voter registration. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जानकारियों को एंट्री करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा और आप उसे सबमिट कर सकते हैं और लास्ट में आप फाइनलाइज कर देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं फाइनलाइज my family tree. आपके परिवार के सभी सदस्यों की एंट्री करने के बाद आप फाइनलाइज कर देंगे, जिससे ये ऑप्शन आएगा कि क्या आप अपने फैमिली मेंबर को फाइनलाइज करना चाहते हैं। आप ओके में क्लिक करेंगे और उसके बाद वन बाय वन सभी सदस्यों का डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड करेंगे जिनके नाम बदलने की आवश्यकता है, और यदि कोई चीज़ बदलने की आवश्यकता नहीं है तो आप उनको वेरीफाई कर देंगे और आखिर में सबको वेरीफाई कर देना है। इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि वेरीफाई करने के बाद भी आपको यदि लगता है कि कोई जानकारी अपडेटेड नहीं है तो आप form एट भर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिकली भर सकते हैं, N V S P dot I N की साइट पे भी भर सकते हैं और जानकारियों को निश्चित तौर पे आपको करेक्ट इसमें किया जा सकता है। वेरीफाई भी आप कर सकते हैं, वेरीफाई करने के बाद भी जानकारियों को सुधार सकते हैं, वेरीफाई करने से पहले भी जानकारियों को सुधारने के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें ये नहीं है कि एक बार आपने वेरीफाई कर लिया तो आपकी जानकारियाँ हमेशा के लिए उसी प्रकार से फिक्स हो जाएंगी, बल्कि वेरीफाई करने के बाद वेरीफाई करने का उद्देश्य ये है कि आपको वेरीफाई किया जा रहा है कि आप वोटर हैं, आप सही व्यक्ति हैं जिनका नाम जुड़ा हुआ है। हो सकता है आपके नाम में कुछ मिस्टेक हो या एज में कुछ मिस्टेक हो, आपने वेरीफाई कर लिया। बहुत सारे साथियों ने सवाल किया था कि वेरीफाई करने के बाद यदि कोई जानकारी गलत है तो वो सुधरेगी कि नहीं, तो वो जानकारी उसके बाद भी सुधरेगी। अभी भी ये प्रोसेस है कि जो जानकारी गलत होती तो किसी भी समय आवेदन जमा किया जा सकता है इलेक्शन ऑफिस में, निर्वाचन कार्यालय जो है वहाँ पे कभी भी आप form एट जमा कर सकते हैं। और यदि आपकी जानकारियाँ अभी भी आपको लग रही है कि सही नहीं है तो आप उसे सुधरवा सकते हैं, वेरीफाई जरूर कर कर लीजिए, उसके बाद आप form एट के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ जो ऑप्शन दिया हुआ है मॉडिफाई का, उसमें न सिर्फ आप वेरीफाई करेंगे बल्कि साथ ही साथ आप सुधार के लिए भी आवेदन जमा कर सकते हैं और पूरी तरह से इलेक्ट्रॉनिक है, आप घर से बैठ के कहीं से भी कभी भी इसे कर सकते हैं। इसके साथ साथ पोलिंग स्टेशन का फीडबैक का ऑप्शन आपके पास आएगा, तो आप इसे चाहे तो एंटर कर सकते हैं या कि स्किप करके आप फैमिली टैगिंग पे भी बढ़ सकते हैं। जब आपने सेल्फ वेरीफाई किया था उस समय पे कुछ सवाल है जो पूछे जाएंगे और इसलिए पूछा जा रहा है कि आपके जो मतदान केंद्र है उसको और अधिक समृद्ध और अच्छे से बनाने के लिए, अर्थात आपको पूरी फैसिलिटीज़ वहाँ पे मिल पाए, उससे संबंधित ये सवाल हैं और इसका जवाब जहाँ तक हो सके ज़रूर दीजिए, जिससे कि आपका जो मतदान केंद्र है उसे भी सुदृढ़ करने में कार्य किया जाएगा। तो ये था voter helpline जो आप देख रहे थे, मोबाइल एप्लीकेशन है। इसके अलावा आपको मैंने पहले आपको N V S P dot I N website का जानकारी दिया हुआ है। Version two point zero point four जो है voter helpline है, उसमें ये सारी जानकारियाँ आ गई है। तो ज़रूर अपनी जानकारियों को अच्छे से सुधार लीजिए और अलग-अलग तरीके मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताए थे कि किस प्रकार से आप अपना वेरिफिकेशन कर सकते हैं। यदि आपके पास कंप्यूटर और मोबाइल की व्यवस्था नहीं है या आपको कोई दिक्कत होती है जानकारियों को सुधारने में, तो आप जिला कार्यालय जा सकते हैं, निर्वाचन कार्यालय जो होता है, उसके अलावा जो आपके एस डी एम कार्यालय होते हैं, जो अनुविभागीय अधिकारी का कार्यालय होता है, वहाँ पे भी आप जानकारियों को सुधार सकते हैं। साथ ही साथ कॉमन सर्विस सेंटर जो चॉइस सेंटर इत्यादि कहा जाता है, वहाँ पे भी सी एस सी जो होते हैं वहाँ पे भी जानकर आप अपनी जानकारियों को सुधरवा सकते हैं। तो ज़रूर इस बहुत बड़े कार्यक्रम, जो देश का सबसे बड़ा कार्यक्रम है, उसमें अपनी भागीदारी निश्चित तौर पे सुनिश्चित कीजिए, अपनी जानकारियों को सुधारिए। जो भी जानकारियाँ आपको लगती हैं करेक्ट नहीं है, आप पूरी जानकारियाँ देख सकते हैं और हर फील्ड को आप सुधरवा सकते हैं। पूरी जानकारियाँ आपके सिस्टम पे जो हैं वो सुधर जाएंगी। और इसके साथ साथ साथियों, आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को भी लाइक अवश्य करिए। हम आपके लिए इस प्रकार वीडियो लेकर आते हैं जो आपसे जुड़े हैं, आपके काम के हैं, तो ज़रूर हमारे वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। हम आपके इसी प्रकार वीडियो लेकर आएंगे जो आपसे जुड़ी हैं, आपके काम की हैं। तो तब तक के लिए धन्यवाद साथियों, नमस्कार।